हेलो प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। तो जैसे कि आप सभी जानते हैं, हमने कौन से Practice Set की शुरुआत की है? तो Practice Set 5.1 को हमने स्टार्ट किया है और इसमें हमारे कितने क्वेश्चंस कंप्लीट हो चुके हैं? तो एक से लेकर के पाँच तक के क्वेश्चंस को हमने कंप्लीट कर लिया है और अभी आज के इस लेक्चर में हम करने वाले हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स, सेवन और एट। ठीक है, तो चलिए फिर इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हम बात करेंगे हमारे क्वेश्चन नंबर सिक्स की। देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है कि शो दैट, हमें ना यहाँ पे शो करना है कि ये जो आपके पॉइंट्स है ना ए बी सी डी, ये है vertices of a rhombus A B C D. जैसे मान लीजिए आपके पास कोई रोम्बस है, इस प्रकार से मैं ये रोम्बस बना देती हूँ, ठीक है। तो आपको यहाँ पर अभी क्या शो करना है कि ये जो वर्टाइसेस दिए गए हैं ए बी सी डी, जैसे इसका मैं नाम लिख देती हूँ बच्चों ए बी सी और ये डी, ठीक है। तो आपको यहाँ पर प्रूव करना है कि ये जो वर्टाइसेस है ना, ये किसके वर्टाइसेस हैं, तो रोम्बस के वर्टाइसेस हैं, बराबर। तो अब देखो, पहले तो आपको रोम्बस की प्रॉपर्टी समझनी पड़ेगी। तो रोम्बस की पहचान क्या होती है, हम रोम्बस को कैसे पहचानते हैं, तो हम देखते हैं उसमें कि अगर मान लीजिए कोई क्वाड्रिलेटरल है आपके पास और उसके चारों के चारों साइड्स आपस में कॉन्ग्रुएंट आते हैं, जैसे यहाँ पर अगर ऐसा मिल गया A B congruent to B C and this is congruent to D C and ये सारे के सारे कॉन्ग्रुएंट्स हो जाएँगे ए डी के, मतलब A B which is equal to B C which is equal to D C and this is equal to A D. अगर ऐसा आपको मिल जाता है तो फिर आप समझ जाना कि जो आपका गिवन क्वाड्रिलेटरल है ना बच्चों, वो हमारा क्या हो जाएगा, रोम्बस हो जाएगा, ठीक है। तो हमें ये चीज यहाँ पे शो करना है। तो देखो इसके लिए हमें क्या करना होगा, सिंपल सी बात है, हम यहाँ पे डिस्टेंस निकालेंगे। डिस्टेंस मतलब वही लेंथ निकालेंगे। सबसे पहले हम ए बी फाइंड करेंगे, देन बी सी निकालेंगे, डी सी निकालेंगे और फिर उसके बाद हम ये ए डी निकालेंगे। और अगर ये सारे के सारे साइड्स आपस में इक्वल आते हैं तो फिर आप कह सकते हो कि given points are vertices of a rhombus, ठीक है। समझ में आ गया कैसे करना है? वही पैरेललोग्राम वाला ही है, बस यहाँ पे रोम्बस की बात कर दी गई है। जैसे हमने पैरेललोग्राम में किया था, हमने हर एक साइड का जो लेंथ है वो कैसे निकाला था, सेम उसी प्रकार से यहाँ पर भी हम फाइंड करने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। तो चलिए फिर इसका सॉल्यूशन हम स्टार्ट करते हैं। इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर देती हूँ और अब आ जाइए, हमारे जो पॉइंट्स हैं वो कौन कौन से हैं जरा हम उनको लिख लेते हैं भाई। तो हमारे पॉइंट्स हैं, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ गिवन पॉइंट्स आर, कौन कौन से पॉइंट्स हैं बच्चे बताइए। तो हमारे पास पॉइंट ए है जिसके कोऑर्डिनेट्स हैं minus four comma minus seven. Second point is B, coordinate minus one comma two, and the third point is eight C, है ना, जिसके कोऑर्डिनेट्स एट और फाइव है। और ये जो हमारा लास्ट वाला पॉइंट है पॉइंट डी, इसके कोऑर्डिनेट्स है बच्चे फाइव कॉमा माइनस फोर, ठीक है। तो अच्छे से पॉइंट्स को मैं मिला लेती हूँ एक बार फिर से। तो जी हाँ, बिल्कुल मैंने सही लिखा है, ठीक है। अब हमें क्या करना होगा, डिस्टेंस फॉर्मूला का यूज करके हम यहाँ पे ये निकालेंगे, डिस्टेंस निकालेंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे मैं लिखती हूँ बाई डिस्टेंस फॉर्मूला।
डिस्टेंस फॉर्मूला। तो देखिए बच्चों जो हमारा डिस्टेंस फॉर्मूला है वो क्या कहता है, तो आ, हम यहाँ पे एक एक करके डिस्टेंस निकालेंगे ना, पहले ए से लेकर के बी तक का डिस्टेंस निकालते हैं। तो अब आपका ध्यान होना चाहिए कौन से दो पॉइंट्स के ऊपर आपका ध्यान होना चाहिए, तो देखो मैं बता देती हूँ आपको, अभी पॉइंट ए और बी के ऊपर फोकस करना है क्योंकि हम यहाँ पे डिस्टेंस निकाल रहे हैं from point A to B, ठीक है। तो चलो अभी देखो ए के कोऑर्डिनेट जो है ना उनको हम कंसिडर कर लेंगे एक्स वन वाई वन, और बी के कोऑर्डिनेट्स को हम मान लेंगे बच्चों एक्स टू वाई टू, ठीक है। तो बताइए यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर आएगा हमारा x one x two x T x two is minus one, फिर माइनस का sign x x one is minus four, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया है बच्चे माइनस फोर, फिर मैंने इसका स्क्वायर कर दिया, यहाँ पे प्लस का साइन, उसके बाद मैं क्या लिखूंगी y two minus y one. So यहाँ पर देखिएगा वाई टू इज टू, देखो वाई टू इज टू, फिर minus y one is minus seven, तो यहाँ पर मैंने माइनस सेवन लिख दिया, फिर मैंने बच्चों इसका स्क्वायर कर दिया, ठीक है भाई, ओके जी। फिर यहाँ पर देखिए क्या आएगा, यहाँ पर वन है तो वन हम लिख देते हैं दोस्तों माइनस वन, फिर यहाँ पर देखो माइनस माइनस मिलकर के क्या होता है भाई, प्लस होता है, यहाँ पे प्लस लिख दिया, फिर मैंने इसका स्क्वायर कर दिया, ठीक है। इधर देखो टू और माइनस माइनस प्लस, यानी कि टू प्लस सेवन हो जाएगा। तो देखिएगा यहाँ पे मैं लिख देती हूँ बच्चों टू प्लस सेवन, फिर मैंने इसका स्क्वायर कर दिया। अब आगे देखिए क्या आएगा, फोर माइनस वन करोगे तो थ्री, और थ्री का स्क्वायर करोगे तो कितना आएगा, नाइन आएगा। तो यहाँ पर हमने लिख दिया दोस्तों नाइन, फिर प्लस यहाँ पे देखो सात दो कितना होता है, सात दो नौ होता है, ठीक है। नाइन नाइन से कितना हो जाएगा बच्चे, एटी वन हो जाएगा। तो यहाँ पर देखो इन दोनों को प्लस कर दो, बताओ कितना आता है, तो एटी वन प्लस नाइन करोगे तो यहाँ पर आ जाएगा दोस्तों नब्बे, क्या आएगा नाइन्टी रूट के अंदर, ठीक है। समझ में आ रहा है कि नहीं? देखो हमने क्या किया मैं आपको बता रही हूँ, फोर माइनस वन किया थ्री, थ्री का स्क्वायर किया तो नाइन आ गया, सात दो कितना होता है नौ, नौ का स्क्वायर किया तो एटी वन है ना, नाइन नाइन से एटी वन होता है, एटी वन प्लस नाइन करेंगे तो नाइन्टी आ जाएगा, वेरी सिंपल, ठीक है। यहीं पे इसको रहने दो। आप सोचेंगे इसको तोड़ भी सकते हैं, जी हाँ तोड़ सकते हैं, मैं बाद में तोड़ती हूँ, पहले ना हम लोग इतना कर लेते हैं, हर एक का डिस्टेंस निकाल लेते हैं, फिर उसके बाद इसको और छोटा करना होगा तो करेंगे, वरना ऐसे भी करके आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है। चलो हमने ए भी निकाल लिया, फिर हम यहाँ पे बात करेंगे बच्चों बी से लेकर के सी तक का डिस्टेंस, ठीक है, वो हम निकालेंगे ना। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, हमें दो पॉइंट्स के ऊपर ध्यान देना है। वो पॉइंट्स हमारे कौन कौन से हैं, बी और सी। देखो भाई हम यहाँ पे बी देखेंगे और ये सी देखेंगे, ठीक है, याद रखना दो पॉइंट्स के ऊपर हमें हमारा ध्यान केंद्रित करना है। तो देखिए दोस्तों इसके कोऑर्डिनेट्स को आप मान लेना एक्स वन वाई वन और इसके कोऑर्डिनेट्स को मान लेना बच्चे x two x two y two, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले x2 आएगा ना, x2 क्या है एट है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे बच्चे eight minus x one is minus one लिख दिया मैंने ब्रैकेट यहाँ पर क्लोज और ये स्क्वायर मैंने लगा दिया। फिर दूसरे ब्रैकेट में क्या आएगा, y two minus y one, y two is फाइव और वाई वन इज टू, ठीक है। अच्छे से देख करके ये पूरा लिखना है, है ना, सारे पॉइंट्स को, मतलब जो भी कोऑर्डिनेट्स हैं उनको। ये देखो यहाँ पे एट माइनस माइनस क्या हो जाएगा दोस्तों, प्लस हो जाएगा, तो eight plus one the whole square plus, यहाँ पर क्या आएगा, पाँच में से दो गया तो तीन आएगा, यहाँ पर मैंने लिख दिया दोस्तों तीन का स्क्वायर। अब देखो क्या होगा, यहाँ पर, अ, आठ एक कितना होता है, नौ होता है, और नौ का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा, नाइन नाइन से एटी वन प्लस थ्री का स्क्वायर करेंगे तो नाइन, बताओ कितना आएगा, यहाँ पे आ जाएगा हमारा रूट के अंदर नाइनटी, ठीक, क्लियर। चलो हमने बी से लेकर के सी तक का भी डिस्टेंस निकाल लिया है भाई, देख लो ये हमने निकाल लिया, ये निकाल लिया। अब उसके बाद हम बात करेंगे सी और डी की, यानी सी से लेकर के हम डी तक का डिस्टेंस निकालेंगे दोस्तों। तो अब आपका ध्यान कहाँ पर होना चाहिए, तो यहाँ पर देखिएगा आपको दो पॉइंट्स देखने हैं, एक तो सी और डी, ठीक है। चलो तो सी के कोऑर्डिनेट्स को आप लोग क्या कंसिडर कर लोगे, एक्स वन वाई वन, और जो हमारा डी है इसके कोऑर्डिनेट्स को आप मान लेना एक्स टू वाई टू। तो सबसे पहले क्या आता है बच्चे, एक्स टू आता है, तो एक्स टू बोलो क्या है, five, and Y two is eight. तो यहाँ पर मैंने, अ, एक्स, एक्स वन, एक्स, एक minute, x to x one, ठीक है, थोड़ा बोलने में इधर उधर हो गया, सुनो, x two minus x one, ये एक्स टू है, ये एक्स वन है, तो फाइव माइनस एट कर दिया था whole square plus Y two is minus four, so यहाँ पे मैंने माइनस फोर लिखा, minus Y one is five, तो यहाँ पे मैंने फाइव लिख दिया द होल स्क्वायर। देन आपको क्या करना है, देखिए पाँच में से आठ गया तो यहाँ पर आ जाएगा बच्चे माइनस थ्री का स्क्वायर, और माइनस चार माइनस पाँच यहाँ पे आ जाएगा माइनस नाइन का स्क्वायर। तो अब बताओ थ्री का स्क्वायर करेंगे तो नाइन आ जाएगा, और माइनस नाइन का स्क्वायर करेंगे तो प्लस एटी वन, ठीक है, क्योंकि माइनस माइनस प्लस होता है, हम सभी को मालूम है। और फिर उसके बाद यहाँ पे रूट के अंदर आ जाएगा बच्चे नाइन्टी। तो आप देख सकते हो यहाँ पर भी रूट के अंदर हमें क्या मिला है भाई, ये भी हमें मिला है नाइन्टी, ठीक है। आगे बढ़े थोड़ा सा, हमने यहाँ पे आ, देखो ए भी निकाल लिया, बी से निकाल लिया, डी से भी निकाल लिया, अब बचता है ये ए डी, यानी ए से लेकर के डी तक का डिस्टेंस हमें पता करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम लिख देंगे दोस्तों ए डी, ठीक है। तो आपको समझ में आता है ना अभी क्या करना है, बोलो। हमें यहाँ पर कौन कौन से पॉइंट्स देखने हैं, तो ए और डी देखना है, ठीक है। इसके कोऑर्डिनेट्स को हम मान लेंगे एक्स वन वाई वन, इसके कोऑर्डिनेट्स को हम मान लेंगे दोस्तों एक्स टू वाई टू, ठीक है। चलिए यहाँ पर मैंने रूट का साइन लगा दिया, फिर इधर ब्रैकेट के अंदर क्या आएगा, तो ब्रैकेट के अंदर यहाँ पर आ जाएगा x two minus x one, x two कितना है फाइव, देन माइनस, और एक्स वन कितना है बच्चे माइनस फोर, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया minus four the whole square plus. फिर उसके बाद दूसरे ब्रैकेट में क्या आएगा, तो x, y two minus y one, यहाँ पे मैंने ब्रैकेट लगा दिया, वाई टू बोलो क्या है बच्चे minus four minus Y one is minus seven, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया बच्चे माइनस सेवन, और फिर हमने यहाँ पे इसका स्क्वायर कर दिया। अब आगे देखिए क्या होगा, ये देखिए पाँच और माइनस माइनस क्या हो जाएगा बच्चे प्लस, यानी कि पाँच प्लस चार, five plus four the whole square plus, यहाँ पर देखो क्या आएगा, तो यहाँ पर, यहाँ पर देखिएगा माइनस फोर और माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है, तो यहाँ पर मैंने प्लस सेवन लिख दिया द होल स्क्वायर। अभी देखना आगे क्या आएगा, हाँ मैं आपको डायरेक्टली बताने की कोशिश कर, देखो पाँच और चार कितना होता है, नौ, नौ का स्क्वायर करेंगे तो एटी वन आएगा, यानी कि यहाँ पर एटी वन आ गया प्लस, ये देखो चार में, सात में से चार गया तो तीन, और तीन का स्क्वायर करोगे तो नाइन आएगा, तो यहाँ पर मैंने नाइन लिख दिया। अब इन दोनों को आप प्लस करेंगे तो बोलिए कितना आएगा बच्चे, नाइन्टी आ जाएगा, ठीक है ना। तो आप देख सकते हो हर एक साइड का लेंथ वही हमें मिला है, 90 90 90 वही मिला है, ठीक है। चाहो तो आप इसको फर्दर सिंप्लीफाई भी कर सकते हो और ऐसे लिख करके, मतलब इतना लिख करके किया तो भी चलेगा, ओके। अब इसको अगर आप फर्दर सिंप्लीफाई करना चाहते हैं कि नहीं हमें तो इसको और छोटा करना है, इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करो, तो बिल्कुल कर सकते हो, कोई बात नहीं है। देखो क्या होगा यहाँ पर, ये जो 90 है ना, 90 को हम ऐसे लिख सकते हैं 9 इंटू टेन करके, ठीक है। अब देखो बच्चे स्क्वायर रूट ऑफ 9 क्या होता है, 3 होता है, तो यहाँ पे 3 रूट टेन आ जाएगा, ठीक। इधर भी वही होगा, सेम सेम चीज, 9 इंटू टेन, ऐसे भी रख के कर सकते हो, कोई आंसर गलत नहीं करेगा। लेकिन हाँ आगे अगर आपको जाना है, जैसे हर क्वेश्चन में जा रहे थे तो जाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे लिख देना 3 रूट टेन, इधर भी वही होगा सेम 3 रूट टेन यहाँ पर भी आएगा, ठीक है। और फिर ये यहाँ पर भी वही आएगा, सेम सेम सेम, ठीक। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर हमने क्या ऑब्जर्व किया, आप अच्छे से इसको देखो और फिर समझो। इसके हर एक साइड का जो लेंथ है ना बच्चे, वही सेम टू सेम आ रहा है। आप देख सकते हो ए से लेकर के बी तक का डिस्टेंस भी है three root ten, B C भी उतना ही है, सी डी भी उतना ही है और ए डी भी उतना ही है। यानी यहाँ से हमने क्या चीज ऑब्जर्व करी, यहाँ से हमने एक चीज ऑब्जर्व किया कि यहाँ पर ना सारे के सारे साइड, साइड जो है उनका लेंथ क्या है बच्चे, इक्वल है। तो देखो यहाँ पर हम एक बात लिखेंगे, क्या करेंगे, अम, वो जो रोम्बस का डेफिनेशन है, मतलब जो मीनिंग है वो हम यहाँ पे लिख देते हैं कि कैसे लिखोगे, in a quadrilateral if all sides are equal then, uh, it is a rhombus, ठीक है, ऐसे लिख दो। देखो हम यहाँ पे लिखेंगे कि वी नो दैट, हमें मालूम है, हमें क्या पता है कि, uh, in a quadrilateral if all sides are equal then it is a rhombus, ठीक है। समझ में आया आप सभी लोगों को? तो यहाँ पर देखिएगा मैं ना जरा ये रोम्बस बना भी देती हूँ। देखो भाई हमने ये बना दिया, इसका नाम लिख देते हैं ए बी सी डी, ए बी सी और ये डी। तो अब सुनो ध्यान से, यहाँ पर आप देख सकते हो ए बी का लेंथ कितना आया है, ये देखो थ्री रूट टेन, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया है बच्चे थ्री रूट टेन, ठीक है। फिर ये बी सी भी हमें उतना ही मिला है three root ten, D C is also three root ten, है ना, आप देख सकते हो। एंड ए डी भी है बच्चों हमारा थ्री रूट टेन, राइट। देखो है कि नहीं, सब कुछ हमने निकाल लिया है, ओके। तो देखो अब यहाँ से हम क्या कह सकते हैं, यहाँ पर हम लिखेंगे कि पहले इसके इक्वेशंस आप डाल दो, रुको, इसको आप लिखना है equation number one, this is your equation number two, ये है बच्चे थ्री और ये है हमारा इक्वेशन नंबर फोर, ठीक है। तो अब देखो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे कि quadrilateral in quadrilateral A B C D, ठीक है। Quadrilateral A B C D में हमने क्या देखा, हमने एक चीज यहाँ पर ऑब्जर्व करी कि ए बी कॉन्ग्रुएंट है बच्चे बी सी के and this is congruent to D C, ठीक है, and it is congruent to side A C. ये हमने कहाँ से लिखा भाई, ये हमने लिखा from one two three and four, ठीक है। इससे हमें मालूम पड़ा कि ए बी, देखो A B B C D C, देखो डी सी बोलो सी डी बोलो दोनों का मतलब सेम है। सो डी सी और ए डी ये सबके सब आपस में कॉन्ग्रुएंट है, यानी यहाँ से क्या प्रूव हो गया बच्चे कि quadrilateral A B C D is a rhombus, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे therefore quadrilateral A B C D is a rhombus, right. मतलब जो गिवन पॉइंट्स है क्या ये वर्टाइसेस होंगे रोम्बस के, तो जी हाँ होंगे। तो यहाँ पे लिख देना कि hence the given points are points are vertices of a rhombus, ठीक है। यस, तो हमने यहाँ पर इस क्वेश्चन को भी कंप्लीट कर लिया। आप देखिए इसको, फिर ना मैं आपको इसमें एक और बात बताना चाहती हूँ, पहले आप ये देखो, ठीक है। हाँ ये इसका सॉल्यूशन है। चलो ये तो खैर हमने कर लिया, कोई बात नहीं, ओके। अब देखो अगर मान लीजिए यही सवाल, यही सेम टू सेम क्वेश्चन हमसे पूछता और यहाँ पे कहता कि आप ये प्रूव करो कि ये आपका क्या है बच्चे, आ, ये आपका ऐसे स्क्वायर है, ठीक है। अगर आपसे ये कहता प्रूव करने के लिए तो आप क्या करते, तो देखो रोम्बस में भी क्या होता है, इसके चारों के चारों साइड्स कॉन्ग्रुएंट होते हैं और स्क्वायर में भी होता है, है ना। लेकिन अब देखो स्क्वायर और रोम्बस में डिफरेंस क्या होता है, जरा आप इसको समझिएगा। देखिए रोम्बस में, रोम्बस में क्या, ये जो हमारा स्क्वायर है इसके सारे के सारे एंगल जो है बच्चे वो नाइन्टी डिग्री के होते हैं। और एक और बात, यहाँ पर जो ये होते हैं ना, क्या कहते हैं, डायगोनल्स, ठीक है, वो क्या होते हैं, डायगोनल्स कॉन्ग्रुएंट होते हैं, किसमें, हमारे स्क्वायर में, जबकि रोम्बस में ऐसा होता नहीं है, डायगोनल्स अलग-अलग हो सकते हैं, ठीक है। तो अगर यही सवाल आपसे स्क्वायर के बारे में पूछता तो आप क्या करते, इसके साइड्स का तो पता लगा लेते, है ना, और साइड्स मतलब साइड्स का तो पता आप लगा लेते, सारे के सारे साइड्स आपके इक्वल आ जाते। फिर उसके बाद आपको क्या करना पड़ता, तो उसके बाद आपको जो उसके ये है ना डायगोनल्स, उनका भी पता लगाना होता, ठीक है। मतलब जो डायगोनल्स है, डायगोनल्स यहाँ पे क्या क्या बन रहे हैं, देखो ए सी, है ना, एक डायगोनल देखो बच्चे ऐसे बनेगा ए सी और ये डी सी बी डी, ठीक है। तो अगर ये मान लीजिए रोम्बस का क्वेश्चन नहीं होता है, स्क्वायर का क्वेश्चन होता तो आपको यहाँ पर जो इसके डायगोनल्स है ना वो भी फाइंड करने होते, मतलब उसे भी दिखाना पड़ता इक्वल। देन आप कह सकते थे कि yes given points are given points are vertices of a square, ठीक है। समझ में आया? तो हर टाइप के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं, तो बी प्रिपेयर्ड। जैसे अभी यहाँ पे स्क्वायर इन लोगों ने रोम्बस बोला था, ठीक है, पिछले वाले में पैरेललोग्राम बोला था, अब आपसे ऐसे ही बोला जा सकता है, रेक्टेंगल भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो बस आपको प्रॉपर्टीज याद होनी चाहिए, पहचान याद होनी चाहिए कि रेक्टेंगल किसको कहते हैं, रोम्बस किसको कहते हैं, पैरेललोग्राम क्या होता है। अगर आपको ये सारी चीजें मालूम है तो ये तो आप कर सकते हो बहुत आसानी से, ठीक है। चलो समझ में आ गया अच्छे से। अब हम बात करते हैं दोस्तों हमारे अगले सवाल which is which is our question number seven, ठीक है। तो अब ये जो क्वेश्चन नंबर सेवन है ये हमको क्या कह रहा है, बहुत इजी है ये क्वेश्चन, ठीक है। देखो एक लाइन में इसका क्वेश्चन, मतलब एक लाइन में क्वेश्चन है जिसका सॉल्यूशन भी बहुत इजी है। जैसे ये इत्तू सा है ना, वैसे इसका सॉल्यूशन भी इत्तू सा ही है। देखो आपको बताती हूँ, यहाँ पे लिखा है कि फाइंड एक्स, एक्स का पता लगाओ if distance between point L and M is ten, यानी अगर पॉइंट एल और एम के बीच का डिस्टेंस टेन है, यानी अगर ये एल एम बराबर कितना है बच्चे टेन है, then find the value of x. बोलो कितना इजी क्वेश्चन है, क्या करेंगे हम। देखो हमारे पास एल के कोऑर्डिनेट्स हैं, एम के कोऑर्डिनेट्स है, ठीक है। तो हम यहाँ पे डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करेंगे एंड देन हम आगे ये जो एक्स है ना बच्चे उसका वैल्यू हम निकाल सकते हैं। देखो मैं आपको बताती हूँ कैसे होगा। देखिए बहुत ईजी है ये वाला क्वेश्चन। तो यहाँ पे हम लिख देंगे सॉल्यूशन, ठीक है। हमारे गिवन पॉइंट्स कौन कौन से हैं, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं बच्चे गिवन पॉइंट्स क्या क्या दिया गया है। तो हमारे पास है पहला पॉइंट एल, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया एल, जिसके कोऑर्डिनेट्स है भाई एक्स कॉमा सेवन एंड ये एल, ओहो ये मैंने कैसे लिख दिया, यहाँ पे एल, इसके कोऑर्डिनेट्स हैं एक्स कॉमा सेवन एंड ये हो गया हमारा एम, इसके कोऑर्डिनेट्स है भाई वन कॉमा फिफ्टीन, ठीक है। तो हमें क्या करना है, ये एक्स का वैल्यू निकालना है। और देखो यहाँ पे एक और बात दिया गया है कि एल एम मतलब इन दोनों के बीच का लेंथ कितना दिया है भाई, टेन यूनिट्स दिया गया है, याद रखना। ओके, तो अब हम कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पे डिस्टेंस फॉर्मूले का यूज करेंगे, वेरी सिंपल। तो देखिए बच्चों अभी ना हम यहाँ पे थोड़ा लेट कर लेते हैं, यानी अज्यूम करते हैं, ठीक है। कब से मैं आपको डायरेक्टली सॉल्व करवा रही थी ना, अब मैं आपको यहाँ पे फॉर्मूले के थ्रू अच्छे से पूरा फॉर्मूला लिख करके सॉल्व करवाती हूँ। तो देखिए यहाँ पे हमारे पास पॉइंट एल है और एम है, तो पॉइंट एल के जो कोऑर्डिनेट्स है ना उसको हम मान लेते हैं बच्चों x one x one y one. तो देखो यहाँ पे मैंने लिखा लेट, हम यहाँ पे अज्यूम करेंगे, ठीक है, सपोज भी लिख सकते हो चलेगा। एल इसके कोऑर्डिनेट्स क्या क्या है, एक्स कॉमा सेवन, तो हम मान लेते हैं कि ये इक्विवेलेंट है भाई x one comma y one के, मतलब देखो ये x होगा एक्स वन, सेवन हो जाएगा हमारा वाई वन, बराबर। फिर जो हमारा दूसरा पॉइंट है भाई m, जिसके कोऑर्डिनेट्स क्या क्या है वन कॉमा फिफ्टीन, अब इसको मैंने मान लिया है बच्चे x two comma y two, ठीक है, ऐसे बराबर। अब हम यूज करेंगे दोस्तों डिस्टेंस फॉर्मूला, ठीक है। चलो डिस्टेंस फॉर्मूला हम लगाते हैं और फिर इसका सॉल्यूशन करते हैं। यहाँ पे आ जाएगा बाय डिस्टेंस फॉर्मूला।
तो दोस्तों डिस्टेंस फॉर्मूला हमारा क्या था, देखिए आपको मैं बताती हूँ। यहाँ पे हम लिखेंगे L M which is equal to, हमारा डिस्टेंस फॉर्मूला क्या होता है याद है ना, X two minus X one the whole square plus Y two minus Y one the whole square, ठीक है। चलो अभी जो एल एम है ना, एल एम बोलो कितना है टेन, तो इसकी जगह पे हम क्या लिख देंगे बच्चों, टेन लिख देंगे। फिर अब यहाँ पर ना हम लोग वैल्यूज पुट करेंगे। एक्स टू बताइए कितना है, वन है, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया दोस्तों one, X one is X, देख रहे हो एक्स वन इज एक्स, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया X the whole square plus Y two बोलो कितना है, Y two is fifteen minus Y one is Y one, Y one देखो सेवन, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया बच्चे सेवन और इसका मैंने स्क्वायर कर दिया, ठीक है। अच्छा अब क्या करें, तो देखो आपको यहाँ पर एक काम, मतलब एक बात बताती हूँ। देखो अगर आप इसको फर्दर अच्छे से सिंप्लीफाई करना चाहते हो ना, तो ये जो आपको रूट दिखाई दे रहा है, रूट को पहले यहाँ से गायब करो, ठीक है। अब रूट हटाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स है ना, तो यहाँ पे हम स्क्वायरिंग कर देंगे बच्चे, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, ठीक है, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स साइड्स। तो जब हम स्क्वायर करेंगे तो बताइए यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर आएगा बच्चों ये टेन का स्क्वायर, और बाकी देखो ये रूट के अंदर जो है ना ये स्क्वायर में आ जाएगा। देखो यहाँ पर तो one minus x the whole square यही रहेगा, प्लस पंद्रह में से सात गया तो कितना आता है, पंद्रह में से सात गया सात, आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, यानी कि आठ आ जाएगा। यहाँ पे आ जाएगा बच्चों आठ का स्क्वायर, ठीक है, आठ और सात पंद्रह ही तो होता है, ठीक। चलो अब क्या होगा, देखिए यहाँ पर ये टेन का स्क्वायर कर देंगे तो हंड्रेड आएगा, विच इज इक्वल टू यहाँ पर स्क्वायर से रूट कट, और इधर आ जाएगा देखो one minus x the whole square. इसमें हम क्या कर सकते हैं, A minus B the whole square का फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। आपको मालूम है ना क्या होता है फॉर्मूला, आप समझो ये ए है और ये बी है, तो सबसे पहले आएगा बच्चों वन का स्क्वायर, तो वन का स्क्वायर वन ही होता है, फिर माइनस टू ए बी, तो देखो यहाँ पे क्या आएगा टू इंटू ए क्या है वन, बी क्या है एक्स, अब इन सभी का मल्टीप्लाई कर दो, टू वन से टू, यहाँ पे टू एक्स आ जाएगा माइनस, फिर क्या आएगा माइनस है यहाँ पे प्लस आएगा, ठीक है। फिर क्या आता है बी का स्क्वायर, बी इसमें क्या है एक्स है ना, तो यहाँ पर आ जाएगा दोस्तों एक्स का स्क्वायर। समझ में आया कि नहीं, हमने ज्यादा कुछ नहीं किया, A minus B the whole square का फॉर्मूला यहाँ पर यूज किया, एट का स्क्वायर कर दोगे तो यहाँ पर आ जाएगा दोस्तों सिक्सटी फोर, ठीक है। क्लियर हुआ, यहाँ तक बात समझ में आई। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको थोड़ा ऊपर करते हैं, ठीक। अभी देखो क्या होगा यहाँ पर, आ, क्या क्या हो सकता है, थोड़ा हम सोचते हैं अच्छे से। तो देखिए हम एक काम करते हैं, क्या काम करेंगे, ये जो हंड्रेड दिखाई दे रहा है ना, इसको कहते हैं तुम चलो उधर, चलो सबको, मतलब सबको एक साइड हम लेकर के चले जाते हैं। तो यहाँ पे आ जाएगा बच्चे जीरो, तो इधर है माइनस, देखो माइनस वन नहीं, देखो वन और सिक्सटी फाइव, तो वन प्लस सिक्सटी फाइव कितना, वन प्लस सिक्सटी फोर कितना होता है सिक्सटी फाइव, दोनों प्लस में है ना, तो दोनों जुड़ जाएंगे, तो वन प्लस सिक्सटी फोर करोगे तो सिक्सटी फाइव आ जाएगा, और ये हंड्रेड जब उधर जाएगा तो भाई माइनस में हो जाएगा माइनस हंड्रेड, क्योंकि इधर प्लस में है, और ये माइनस टू एक्स इधर ही रहने दो, प्लस एक्स स्क्वायर इसको भी आप ऐसे ही रहने दीजिए, ठीक है बच्चों, समझ में आ रहा है कि नहीं। फिर हम क्या करेंगे, तो देखिए यहाँ पे हम एक काम करेंगे, क्या काम करेंगे मैं आपको बताती हूँ। ये जो एक्स स्क्वायर है ना बच्चे, इसको आप पहले लिख दो, ठीक है, इसको हम पहले लिख देते हैं, फिर ये जो माइनस टू एक्स है इसको थोड़े देर मतलब इसके बाद लिखना, फिर देखो 65 65 माइनस हंड्रेड करोगे तो आंसर कितना आएगा? 100 में से 65 को माइनस करो, 10 में से 5 गया 5, 9 में से 6 गया तो 3, ठीक है। माइनस में इसका आंसर आएगा या फिर प्लस में, तो देखो दोनों में से बड़ा नंबर कौन सा है बच्चे, ये नंबर बड़ा है तो इसलिए इसका आंसर जो है वो माइनस में ही आएगा, ठीक है। और यहाँ पर विच इज इक्वल टू हम क्या लिख देंगे, जीरो। बस हमने क्या किया, इसको पलट दिया, घुमा दिया, ठीक है, इन सभी को इधर मतलब ऐसे करके हमने पलट दिया और कर सकते हैं जीरो उधर चला गया, ठीक है। तो ये आपको जो इक्वेशन यहाँ पे दिखाई दे रहा है, अच्छे से इसको ऑब्जर्व करो और फिर आपको समझ में आएगा कि ये हमारा कैसा इक्वेशन है भाई, ये है हमारा क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ठीक है। और क्वाड्रेटिक इक्वेशन कैसे सॉल्व किया जाता है ये तो हमें मालूम ही है, हमने अलजेब्रा में सीखा है ऑलरेडी। तो देखिए बच्चों, पहले मैं इस इक्वेशन को यहाँ पे लिखती हूँ, बोलिए क्या है हमारा equation, x square minus two x plus, plus नहीं है, minus thirty five which is equal to zero. अब हमें क्या करना होगा, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है जिससे हमें सॉल्व करना होगा बाय यूजिंग द, मतलब वही जैसे सॉल्व करते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन को वैसे ही हम सॉल्व करेंगे। तो देखिए दोस्तों क्या करना होगा, यहाँ पर क्या है वन, इधर है थर्टी फाइव, तो अगर मैं one into minus thirty five करूंगी तो यहाँ पे माइनस थर्टी फाइव आ जाएगा। अब इसके ऐसे हमें दो फैक्टर्स बताने हैं कि प्लस या माइनस करने पे तो हमें minus two x minus two मिलना चाहिए और मल्टीप्लाई करने पे क्या मिलना चाहिए थर्टी फाइव, वो भी माइनस में। तो सोचिए ऐसे दो फैक्टर्स कौन से हो सकते हैं, तो फटाक से आपके दिमाग में आ जाना चाहिए सात और पाँच, ठीक है। तो देखो बच्चों यहाँ पर आ जाएगा सात, यहाँ पर आ जाएगा पाँच, लेकिन सवाल ये उठता है कि माइनस किसको रखे प्लस किसको रखे, तो हमें क्या चाहिए माइनस टू चाहिए, यानी ग्रेटर नंबर को हमें माइनस में रखना पड़ेगा। नहीं नहीं रुको रुको, माइनस टू चाहिए ना, तो माइनस टू, हाँ ग्रेटर नंबर को तब हम माइनस में रखते हैं तो हमें माइनस टू मिल जाएगा। तो ये माइनस में ये प्लस में, ठीक है ना, क्योंकि देखो माइनस सेवन प्लस फाइव करेंगे तो माइनस टू आएगा और seven five thirty five plus minus minus, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, अब ये जो माइनस टू एक्स आपको दिखाई दे रहा है इसके जगह पे इसको रिप्लेस करना है बाय दिस, है ना, इन, इनसे हमें रिप्लेस करना है। तो यहाँ पे आ जाएगा एक्स स्क्वायर और इधर टू एक्स की जगह पे हम लिखेंगे बच्चे minus seven x plus five x, फिर उसके बाद minus thirty five which is equal to zero. अब बना दो यहाँ पर जोड़ी, मतलब कॉमन लेंगे, इसमें से हम क्या कॉमन ले सकते हैं दोस्तों, यहाँ से हम कॉमन ले सकते हैं एक्स को, ब्रैकेट के अंदर क्या आएगा, देखो ये एक्स स्क्वायर यहाँ पे दो बार था, एक गया तो एक बचा हुआ है और ये एक्स तो पूरा ही बाहर गया था, है ना, तो यहाँ पर आ जाएगा x minus seven plus five. हमने यहाँ से ना देखो इसमें से हमने फाइव को कॉमन ले लिया तो ब्रैकेट के अंदर क्या आएगा, देखो x के पास से फाइव जा चुका है तो यहाँ पे x आ गया, फिर माइनस, और ये देखो थर्टी फाइव को फाइव से डिवाइड करो तो फाइव सेवन से थर्टी फाइव होता है, हम सभी को पता है, है ना, फाइव सेवन से थर्टी फाइव होता है कि नहीं। तो जब आप फाइव को ये थर्टी फाइव को फाइव से डिवाइड करोगे तो यहाँ पे सेवन आएगा, फाइव सेवन थर्टी फाइव, और ये माइनस तो माइनस यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। अब बताइए इसमें से हम कुछ कॉमन ले सकते हैं क्या, तो यहाँ से देखो एक्स माइनस सेवन ये वाले टर्म में भी है, इसमें भी है, तो एक्स माइनस सेवन को हमने बच्चों यहाँ पर कॉमन ले लिया और दूसरे वाले ब्रैकेट में क्या आ जाएगा एक्स प्लस फाइव। देखो इसको हमने कॉमन लिया तो ब्रैकेट के अंदर क्या आएगा, दूसरे ब्रैकेट में इधर एक्स बचा हुआ है, बीच में प्लस और ये five which is equal to zero, ठीक है।
चलिए आगे चलते हैं और यहाँ पर देखिए x minus seven which is equal to zero या फिर x plus five which is equal to zero हम ऐसे लिख देंगे। अब देखो यहाँ से सेवन को उधर भेजेंगे तो प्लस सेवन हो जाएगा और यहाँ पर ये फाइव को उधर भेजेंगे तो माइनस फाइव हो जाएगा। यानी x के ना हमें यहाँ पर दो वैल्यूज मिले, एक तो सेवन और दूसरा हमें मिलता है माइनस फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे फाइनली आप लिख दो कि x which is equal to seven और x which is equal to minus five. तो ये है बच्चों हम लोगों का फाइनल आंसर, क्योंकि हमसे क्वेश्चन में बोला था find the value of x, तो हमने यहाँ पे वैल्यू ऑफ x निकाल लिया। तो x के दो वैल्यूज हो सकते हैं, एक तो सेवन भी हो सकता है और दूसरा माइनस फाइव भी हो सकता है, ठीक है। समझ में आ गया। तो क्वेश्चन नंबर सेवन की समाप्ति यहाँ पे हो चुकी है और अब हम बात कर लेते हैं हमारे अगले सवाल यानी कि आठवें क्वेश्चन की, और जो हमारा इस प्रैक्टिस सेट का लास्ट क्वेश्चन भी रहने वाला है। तो अब इसमें हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें शो करना है कि ये जो तीनों पॉइंट्स दिए गए हैं ए बी सी, ठीक है, हमें शो करना है कि ये वर्टाइसेस है किसके, इक्विलैटरल ट्रायंगल के। तो बच्चों आपको पता है इक्विलैटरल ट्रायंगल क्या होता है, तो सुनो मैं आपको बताती हूँ। इक्विलैटरल ट्रायंगल वो ट्रायंगल होता है जिसके सारे के सारे साइड्स होते हैं कॉन्ग्रुएंट, ठीक है। जैसे यहाँ पर मैंने एक ट्रायंगल बना दिया, रुको, ये ट्रायंगल मैंने बना दिया और इसमें हमने ये प्रूव कर दिया कि ये साइड, ये साइड, ये साइड तीनों के तीनों आपस में कॉन्ग्रुएंट है, तो फिर हम कह सकते हैं कि this is this is an equilateral triangle, ठीक है दोस्तों। तो हमें यहाँ पे करना क्या होगा, वही सेम सेम प्रोसेस है जैसे हम वो रेक्टेंगल क्वाड्रिलेटरल का कर रहे थे, सेम तरीके से इसको भी सॉल्व करना होगा। पहले मैं एक ना यहाँ पे बना लेती हूँ, लीजिए मैंने यहाँ पे ये त्रिभुज यानी कि ट्राइंगल बना लिया, ठीक है। तो अब इस ट्राइंगल का नाम मैं लिख देती हूँ बच्चों A B C A B C, ठीक है। अब देखो यहाँ पर हमें क्या करना होगा, जैसे ए के कोऑर्डिनेट्स है, बी के कोऑर्डिनेट्स है और सी के कोऑर्डिनेट्स है, है ना। तो हमें ए से लेकर के बी तक का लेंथ निकालना होगा, यानी यहाँ से लेकर के यहाँ तक का डिस्टेंस निकालेंगे, फिर यहाँ से लेकर के यहाँ तक का डिस्टेंस और ये निकालेंगे, और फिर उसके बाद हम देखेंगे कि सारे के सारे इक्वल है, और फिर ये प्रूव हो जाएगा कि ये जो वर्टाइस, ये जो यहाँ पे पॉइंट्स दिए गए हैं ये वर्टाइसेस है किसके, इक्विलैटरल ट्रायंगल के, ठीक है। इक्विलैटरल ट्रायंगल पता चल गया ना क्या होता है, जिसके सारे के सारे साइड्स होते हैं बच्चे कॉन्ग्रुएंट, ठीक है। चलो अब इसका सॉल्यूशन हम शुरू करते हैं और ये बहुत ईजी है, आपको समझ में आ भी गया होगा कि करना क्या है, है ना। चलिए तो यहाँ पर हम लिख देंगे बच्चों सॉल्यूशन, ठीक है। और फिर उसके बाद जो हमारे गिवन पॉइंट्स हैं उनको हम लिख लेते हैं। तो क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे गिवन पॉइंट्स आर गिवन, क्या दिया गया है, पॉइंट ए हमारा है जिसके कोऑर्डिनेट्स है बच्चे one comma two, point B coordinate are one comma six and C coordinates ये क्या है one plus one plus two, यहाँ पे रूट होगा शायद, ठीक है। रुको मैं जरा इसको अच्छे से देखूं, यहाँ पे है, हाँ देखो देखो रूट है, इधर देखो यहाँ पे one plus two root three और इधर फोर, ठीक है। मैं इधर लिखती हूँ वन अरे भैया रुको रुको रुको, कहाँ जा रहे हो ऊपर, हाँ चलो इधर देखो रूट लगा हुआ है, ठीक, समझ जाना। देखिए तो यहाँ पर आ जाएगा one plus two root three, ठीक है, फिर कॉमा फोर। तो ये हमारे ये वर्टे मतलब ये हमारे सारे पॉइंट्स दिए गए हैं, बराबर। तो हमें क्या करना होगा, हम यहाँ पे एक एक करके डिस्टेंस निकालेंगे बाय डिस्टेंस फॉर्मूला। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं दोस्तों बाय डिस्टेंस फॉर्मूला। अब डायरेक्टली हम कैलकुलेट करना शुरू करते हैं, ठीक है, बाय डिस्टेंस फॉर्मूला। तो डिस्टेंस फॉर्मूला आप सभी लोगों को मालूम है। सबसे पहले हम डिस्टेंस निकालेंगे बच्चे फ्रॉम ए टू बी, ठीक है। तो देखो अब आपको ए और बी पॉइंट्स को देखना है अच्छे से, ए और बी को। तो चलो मैंने यहाँ पे ये स्क्वायर रूट लगा दिया और देखिए ए के कोऑर्डिनेट्स को आप मान लो एक्स वन वाई वन और बी के कोऑर्डिनेट्स को मान लो एक्स टू वाई टू। तो क्या आएगा यहाँ पर, यहाँ पर आएगा x two minus x one, x two is one and x one is also one, then इसका स्क्वायर कर दिया प्लस, फिर उसके बाद x two, Y two, sorry Y two is six and Y one is two, तो यहाँ पे इसका स्क्वायर हमने कर दिया, ओके। फिर यहाँ पर क्या आएगा देखो वन माइनस वन करने पे हमें मिलता है जीरो, और जीरो का स्क्वायर करेंगे तो जीरो ही आएगा, और छः माइनस दो करेंगे तो बच्चे यहाँ पे आएगा चार, चार का स्क्वायर करोगे तो बोलिए बच्चे कितना आएगा sixteen, and square root of sixteen is four. तो हमें यहाँ पे फाइनली जो ए बी का लेंथ है ना वो मिलता है सिक्सटीन यूनिट, ओके जी मिल गया। फिर आगे बढ़ो, थोड़ा सा थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और हम फाइंड करते हैं यहाँ पे बी सी का लेंथ, ठीक है, distance from B to C. तो अब देखो दोस्तों क्या होगा यहाँ पर, देखिए आप ना बी के कोऑर्डिनेट्स को मान लो, बी के कोऑर्डिनेट्स को कंसिडर कर लेना एक्स वन वाई वन और सी के कोऑर्डिनेट्स को आप कंसिडर कर लेना x two, x two y two, ठीक है, ये है एक्स टू वाई टू। देखो ये पूरा पूरा हमारा एक्स टू है, ये है वाई टू, ये एक्स वन है, ये एक्स वन है, ये वाई वन है, बराबर। तो क्या आता है y two, x two minus x one. तो यहाँ पर देखिएगा एक्स टू हमारा क्या है one plus two root three, तो यहाँ पर मैं ब्रैकेट में लिख देती हूँ one plus two root three. इसमें से हम क्या माइनस करने वाले हैं बच्चे, तो माइनस करेंगे हम ये वन को, तो यहाँ पर मैंने वन लिख दिया, यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज और यहाँ पे स्क्वायर लगा दिया प्लस। फिर क्या आएगा y two minus y one, y two is four and y one is six, तो four minus six the whole square यहाँ पे हम कर देंगे तो हमें क्या मिलेगा दोस्तों, देखिए बहुत ईजी है ये, है ना, इसको समझना। देखो मैं आपको समझाती हूँ, है ना, आपको लगेगा ये रूट आ गया तो हम इसको कैसे सॉल्व करें, अरे कुछ नहीं वो कटने वाला है। देखो यहाँ पे प्लस वन माइनस वन काट दो सीधा सीधा, क्योंकि वन माइनस वन तो जीरो ही होता है, ठीक है। फिर यहाँ पे बच क्या रहा है, तो यहाँ पे बच रहा है दोस्तों टू रूट थ्री और इसका स्क्वायर, ओके। फिर फोर माइनस सिक्स करेंगे तो बोलिए कितना आएगा माइनस टू, और यहाँ पे इसका स्क्वायर कर दिया हम लोगों ने। अच्छा अब आगे बोलो आगे क्या होगा, तो सुनो ना आगे का क्या होगा, ये देखो अब यहाँ पर क्या है टू रूट थ्री का स्क्वायर ऐसे है ना, तो जब मैं ये ब्रैकेट पूरा हटाऊंगी तो स्क्वायर इसके ऊपर भी आएगा इसके ऊपर भी आएगा, तो टू का स्क्वायर यहाँ पर कितना हो जाएगा बच्चे फोर हो जाएगा, और ये देखो स्क्वायर से रूट कट कट यानी कि यहाँ पर आएगा थ्री, फिर माइनस टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर आएगा, वेरी सिंपल। तो यहाँ पर मैंने फोर लिख दिया। फिर देखो फोर थ्री ज़ा twelve plus four, twelve plus four करेंगे तो सिक्सटीन और square root of sixteen is four. So finally हमारा जो आंसर है ना बच्चे वो आता है फोर यूनिट्स, ठीक है। क्लियर हुआ आप सभी लोगों को? तो रूट कभी भी आता है ना देख करके डरने का नहीं, ठीक है, बहुत ईजी होता है उसको भी सॉल्व करना। फिर यहाँ पे हम निकालेंगे ए से लेकर के सी तक का डिस्टेंस, हमने बी से निकाल लिया, ए भी निकाल लिया, नाउ हम निकालेंगे ए सी। तो अब ए सी निकालने के लिए क्या करना होगा, तो अगेन हमें डिस्टेंस फॉर्मूला का यूज करना पड़ेगा, ठीक है। तो देखो ए के जो कोऑर्डिनेट्स है उसको आप मान लीजिए एक्स वन वाई वन और सी के कोऑर्डिनेट्स को आप मान लीजिए एक्स टू वाई टू, ठीक है। तो क्या आएगा x two minus x one, तो एक्स टू क्या है one plus two root three minus x one क्या है बच्चे देख लो वन, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया वन द होल स्क्वायर, फिर उसके बाद यहाँ पे प्लस का साइन, फिर दूसरे ब्रैकेट में क्या आएगा y two minus y one, y two is y two is four, y one is two, तो four minus two the whole square, बराबर, ओके। फिर यहाँ पर अगेन वही चीज कटने वाला है, minus one plus one cancel, और यहाँ पर क्या आएगा देखो यहाँ पर आ जाएगा हमारा टू रूट थ्री का स्क्वायर, और यहाँ पे फोर माइनस टू करने पे हमें मिलेगा बच्चे लोग टू, ठीक है। चलो तो ये स्क्वायर दोनों के पास आएगा, टू का स्क्वायर करेंगे तो हमें मिल जाएगा यहाँ पर फोर, और देखो स्क्वायर रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे तो रूट से ये स्क्वायर से रूट कट जाएगा, यानी कि यहाँ पर आएगा बच्चे थ्री, और टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर, फिर वही फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व प्लस फोर यानी कि sixteen, square root of sixteen is four, and the finally answer हमारा मिलता है हमें फोर, ठीक है। समझ में आ रहा है आप सभी लोगों को? यस। तो हमने यहाँ पे क्या किया, distance from A to B निकाला, बी टू सी निकाला, ए टू सी निकाला, और यहाँ पे हमने एक चीज ऑब्जर्व करी कि यहाँ पे सारे के सारे जो साइड्स का लेंथ है बच्चे वो क्या आ रहा है, इक्वल ही आ रहा है। इसको जरा हम नाम दे देते हैं, मान लीजिए ये हमारा इक्वेशन नंबर वन हो गया, ये हो गया बच्चों टू, ये हो गया हमारा इक्वेशन नंबर थ्री, ठीक है। अब इक्विलैटरल ट्रायंगल के बारे में जरा बता दीजिए हमें क्या मालूम है। देखो हम यहाँ पे लिखेंगे वी नो दैट, हमें मालूम है, क्या मालूम है कि ट्रायंगल हमारा इक्विलैटरल ट्रायंगल क्या होता है, मतलब कब होता है, जब उसके सारे के सारे साइड्स क्या होते हैं बच्चे, कॉन्ग्रुएंट होते हैं, है ना। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि अ ट्रायंगल इज, कैसे लिखोगे रुको, if all sides, if all sides of a triangle are equal then it is a, it is an equilateral triangle, ठीक है। आप अपने मन से लिख दो, if all sides of a triangle, if all sides of a triangle are congruent, congruent या फिर इक्वल, ठीक है, सेम भी लिख सकते हो चलेगा, are congruent then it is a, it is a, it is an equilateral triangle, ठीक है।
तो यहाँ पर ना आप जरा समझो, आपको मैं क्या समझाना चाहती हूँ। देखो, मैंने यहाँ पे ये ट्रायंगल बनाया, राइट। हाँ, ट्रायंगल के ऊपर थोड़ा आप लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है। ये हमने यहाँ पे ट्रायंगल बना दिया, इसके नाम जरा मैं लिख देती हूँ। नाम क्या है भाई, इसका नाम है ए, इसका नाम है बी और इसका नाम है सी। ए से लेकर के बी तक का डिस्टेंस हमें फोर यूनिट्स का मिला, बी से लेकर के सी ये भी फोर मिला, ए से लेकर के सी ये भी फोर मिला। देखो A B is also four, B C is also four, C भी हमारा फोर ही है, ठीक है। तो इसमें हमने क्या देखा कि ट्रायंगल ए बी सी में हमने ये चीज ऑब्जर्व करी कि इसके सारे के सारे साइड्स क्या है, आपस में कॉन्ग्रुएंट है। तो यहाँ पर मैं लिखती हूँ कि in triangle A B C, ठीक है, वो जो हमारे पास ट्रायंगल है ए बी सी में हमने क्या देखा कि A B is congruent to B C and this is congruent to A C, ठीक है। A B B C A C congruent है और ये हमने कहाँ से लिख दिया, फ्रॉम वन टू एंड थ्री, ठीक है। वन टू और थ्री से हमें ये बात समझ में आ गई। तो इसीलिए हम क्या कहेंगे, इसीलिए हम सिंपल सी बात ये कह देंगे कि ये हमारा इक्विलैटरल ट्रायंगल होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे therefore triangle A B C is an equilateral triangle, ठीक। और आप क्या लिखोगे, तो और फाइनली यहाँ पे लिख दो ना कि hence given points are, the given points are vertices of an equilateral triangle, ठीक। चलो देख लो इसको अच्छे से, क्या क्या लिखा है मैंने, आपको मैं दिखा देती हूँ स्टार्टिंग से। यस, देख सकते हो यहाँ पर आपका ये जो क्वेश्चन नंबर एट है ये होता है कंप्लीट, ठीक है। ऐसे ही करना है, आई होप सो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पर हमने Practice Set 5.1 के सारे क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए हैं, पूरा एक से लेकर के आठ तक के क्वेश्चंस को हमने कंप्लीट किया। सबसे पहले लेक्चर नंबर वन हमने देखा था, उसमें मैंने आपको जो डिस्टेंस फॉर्मूला है उसके बारे में बताया था और भी कुछ बेसिक बातें हैं जो मैंने आपको बताई थी, ठीक है। फिर हमने लेक्चर नंबर टू में क्या किया, क्वेश्चन नंबर वन को सॉल्व किया। लेक्चर नंबर थ्री में सेकंड क्वेश्चन हमने देखा। लेक्चर नंबर फोर में हमने third, fourth and fifth question को देखा और यहाँ पर फिफ्थ लेक्चर में हमने ये तीनों क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए। और इस प्रकार से आपका ये जो Practice Set 5.1 है ना बच्चों, ये होता है कंप्लीट, ठीक है। अभी हम लोग क्या करेंगे, अभी Practice Set 5.2 के क्वेश्चंस को देखेंगे, तो नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे उसका बेसिक भी और क्वेश्चंस को भी सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye everyone.